हे गाइस वेलकम और welcome back to my YouTube channel. तो गाइस आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं उत्तराखंड फॉरेस्ट गार्ड, जिसका कि हमारा एग्ज़ाम 9 अप्रैल को होने वाला है। उसके लिए कुछ भारतीय संविधान से महत्वपूर्ण MCQ, क्योंकि इससे पहले हमने देख लिए हैं भारतीय भूगोल और अर्थशास्त्र के साथ साथ इतिहास के कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक। तो आज के जो हमारे तीन टॉपिक हैं वो हैं भारत का संवैधानिक विकास, उद्देशिका, राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र। तो इन सभी टॉपिक से संबंधित जितने भी भारतीय संविधान के क्वेश्चन आपसे Ukpsc द्वारा पूछे जा सकते हैं, तो वह क्वेश्चन को हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप इनको बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। सबसे पहला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई? तो राइट आंसर इसका होगा रेगुलेटिंग एक्ट, जो कि सत्रह सौ तिहत्तर का था। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारे पास, भारतीय शासन व्यवस्था में प्रतिनिधि एवं लोकप्रिय घटक पॉपुलर कंपोनेंट को समाविष्ट करने का प्रथम प्रयास किस अधिनियम के द्वारा किया गया था? राइट आंसर है भारतीय परिषद अधिनियम 1861। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, निम्न में से किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर चर्चा करने का, करने की शक्ति प्राप्त हुई है? तो राइट आंसर इसका होगा भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बयानवे। अब हमें दिया है फोर्थ क्वेश्चन में कुछ मिलान, जिनको कि हमें मैचिंग कराना है अधिनियम से। तो देखिए फर्स्ट वाला हमारा है नियंत्रण परिषद की स्थापना, जो कि पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी से हम मैच कराएँगे। फिर आता है सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना, तो राइट आंसर इसका होगा विनियम, विनियमन अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर। फिर आता है ईसाई मिशनरियों को भारत में कार्य करने की अनुमति देना, तो यह चार्टर अधिनियम 1813 के तहत हुआ। फिर आता है गवर्नर जनरल की परिषद में कानूनी सदस्य की नियुक्ति चार्टर अधिनियम 1833 वाले में हुआ। तो इस तरह से हमारा जो यहाँ पर ऑप्शन बी दिख रहा है वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, किस अधिनियम के द्वारा केंद्र में द्विसदनीय विधायिका बनाई गई? तो राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन सी 1919 के भारत सरकार अधिनियम द्वारा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्न में से किस अधिनियम के फलस्वरूप बर्मा को भारत से पृथक किया गया? अब देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के द्वारा। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में हमसे पूछा है 1935 के अधिनियम द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियों, शक्तियां जो है वो किसको दी गई थी? राइट आंसर इसका है गवर्नर जनरल को। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट्थ हमारे पास है, अखिल भारतीय संघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया था, यह किया गया था भारत सरकार अधिनियम 1935 में। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में हमसे पूछा है, राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने का, करने की जो शक्ति है वो किस अधिनियम के द्वारा दी गई है? यह भी दी गई भारत सरकार अधिनियम 1935 में। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, भारत की संघात्मक व्यवस्था निम्नलिखित में से किस देश से ली गई है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Ukpsc द्वारा इस बार भी यह पूछा जा सकता है। तो राइट आंसर इसका होगा कनाडा से। अब है हमारे पास क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, जिसमें कि हमें मैचिंग करवानी है और हमें यहाँ पर देखिए, कुछ हमें संविधान के तत्व दिए गए हैं और उनको किस देश से लिया गया है वो हमको मैच कराना है। इससे आपके बहुत सारे क्वेश्चन क्लियर हो जाएँगे, तो आप इसको ध्यान से देखिएगा। देखो, सबसे पहला है राज्य के नीति निदेशक तत्व, इनको लिया गया है आयरलैंड से, तो हमारा ये ऑप्शन थ्री में होगा। फिर आते हैं हमारे भारत के मूल अधिकार, जो कि कहाँ से लिए गए हैं, ये लिए गए हैं हमारे संयुक्त राज्य अमेरिका से। फिर आती है समवर्ती सूची, तो हमारे देश में तीन सूचियां हैं, संघ, राज्य और समवर्ती। तो समवर्ती सूची हमारी ली गई है ऑस्ट्रेलिया से। फिर आता है लास्ट, भारत राज्यों का संघ है तथा संघ में अधिक शक्ति निहित है, तो यह कहाँ से लिया गया, यह लिया गया हमारा कनाडा से। तो इस तरह से हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा option D. Question number twelfth हमारे पास है, भारतीय संसदीय प्रणाली ब्रिटिश संसदीय प्रणाली से इस विषय में भिन्न है कि भारत में भारत में क्या होता है, न्यायिक पुनर्विलोकन की व्यवस्था होती है, यानी कि जुडिशियल रिव्यू हुआ होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए, पहला ही कथन हमारा क्या है, संयुक्त राज्य अमेरिका में सरकार की संघीय प्रणाली है, तो ये हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, भारतीय संविधान में निहित मौलिक अधिकारों की अवधारणा जो है वो किस देश से ली गई है? ये संयुक्त राष्ट्र अमेरिका से ली गई है, जो कि हमने अभी ऊपर भी पढ़ा मैचिंग में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, भीमराव अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था, राइट आंसर इसका होगा बम्बई प्रेसिडेंसी से। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म और मृत्यु कब हुई थी? तो इनका जन्म हुआ था अठारह सौ इक्यानवे में और मृत्यु हुई उन्नीस सौ छप्पन में। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, निम्नलिखित में से कौन अगस्त 1946 में गठित प्रथम अंतरिम सरकार का जो है सदस्य नहीं था? तो देखिए, राजगोपालाचार्य, राजेंद्र प्रसाद और जगजीवन राम जो है ये सदस्य थे, लेकिन डॉक्टर एस राधाकृष्णन जो है इनके सदस्य नहीं थे। क्वेश्चन नंबर एटीन हमारे पास है, भारत की संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब प्रारंभ हुआ? आपका जो ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट है, तो 9 दिसंबर 1946 इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 19 है, संविधान सभा के समक्ष संविधान की प्रस्तावना किसने प्रस्तुत की थी? राइट आंसर इसका है जवाहरलाल नेहरू ने। क्वेश्चन नंबर 20 है, तो देखिए इसमें हमें मैचिंग करनी है। यहाँ पर हमारे कुछ नाम दिए गए हैं नेताओं के, तो उनसे इन समितियों के अध्यक्ष या फिर सदस्य हैं तो उनसे मैच कराना है। सबसे पहला देखिए, संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष पूछा है, तो राइट आंसर क्या होगा, एच सी मुखर्जी। फिर आता है प्रारूप समिति के मूलतः एकमात्र कांग्रेसी सदस्य कौन थे, के एम मुंशी जी। फिर आता है राजस्थान की रियासतों का प्रतिनिधित्व करने वाले संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे, तो इसका होगा वी टी कृष्णामाचारी। फिर आता है लास्ट, संघ संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो इसका होगा जवाहरलाल नेहरू। तो इस तरह से हमारा देखिए ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए आगे आता है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, जिसमें पूछा है भारतीय संविधान के निर्माण हेतु भारतीय संविधान सभा में कुल कितने अधिवेशन जो है आयोजित किए गए थे? तो राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन सी ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, भारतीय संविधान सभा में सदस्यों का निर्वाचन कैसे हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा प्रांतीय विधानसभा के सदस्यों द्वारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, संविधान सभा के कानूनी सलाहकार कौन थे? तो B N Rao right answer होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के सदस्य थे? तो देखिए राइट आंसर इसका होगा एन गोपाला स्वामी अयंगर और साथ ही साथ इसमें राइट आंसर होगा अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर। तो ये दोनों फर्स्ट और सेकंड हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर हमारा सी ऑप्शन सही होगा क्योंकि फर्स्ट और थर्ड हमारा बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में पूछा है, भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किसके द्वारा अधिनियमित किया गया था? तो राइट आंसर यहाँ पर होगा संविधान सभा के द्वारा। छब्बीसवां क्वेश्चन है, किस वर्ष में जनगणमन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया? तो देखिए भारत का जो राष्ट्रगान है वो लिखा गया था रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा, तो इसका राइट आंसर होगा 1950 में। क्वेश्चन नंबर 27 है, निम्नलिखित में से संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? तो राइट आंसर है Jawaharlal Nehru. Question number 28 में हमसे पूछा है, संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए लिया गया था क्योंकि कांग्रेस ने इस तिथि को वर्ष 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। तो अब देखिए हमारे पास जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है संविधान की उद्देशिका से। तो हमारा पहला प्रश्न यहाँ से बनता है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई उनकी व्याख्या की गई, उनकी व्याख्या की गई मूल अधिकारों, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों, सिद्धांतों, मौलिक कर्तव्यों के अध्याय में। क्वेश्चन नंबर सेकंड में पूछा है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? तो very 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 important question है, जो कि इसका राइट आंसर होगा उद्देशिका। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारतीय गणतंत्र की 26 जनवरी 1950 को संवैधानिक वस्तु स्थिति क्या थी जब संविधान लागू किया गया? तो देखिए संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न था और लोकतंत्रात्मक गणराज्य था। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख आ, किस और किन नाम नामों से किया गया है? तो राइट आंसर इसका है भारत तथा इंडिया के नाम से। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद किसने कहा था? तो जी ऑस्टिन इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हम भारत के लोग शब्दों का प्रयोग संविधान में कहाँ किया गया था? तो यह किया गया है संविधान की प्रस्तावना में। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द सन 1975 में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं था? तो ये जो शब्द है वो है अखंडता। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, सभी व्यक्ति पूर्णतः और समान रूप से मानव है, यह सिद्धांत जाना जाता है, यह सिद्धांत जाना जाता है सार्वभौमिकता का सिद्धांत। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, भारत के संदर्भ में निम्न में से कौन पंथ निरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है? पंथ निरपेक्ष शब्द का मतलब होता है कि भारत में राज्य का कोई भी धर्म नहीं है, यानी कि भारत का अपना स्वयं कोई धर्म नहीं है, क्योंकि भारत अनेकों जाति अनेकों धर्मों से मिलकर एक राष्ट्र बना है जो कि राज्यों का संघ है। क्वेश्चन नंबर टेंथ हमारे पास है, निम्नलिखित उद्देश्यों में से कौन सा एक भारत के संविधान की उद्देशिका में सन्निहित नहीं है पूछा है। तो आर्थिक स्वतंत्रता जो है यह सन्निहित नहीं है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार पूछा भी गया है। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, निम्नलिखित विवादों में से किसमें सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का अंग स्वीकार किया? राइट आंसर इसका है केशवानंद भारती विवाद। अब है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित में से कथनों में से विचार करना है हमें कि कौन सा सत्य है। देखिए, भारत में लोकतांत्रिक राज्य व्यवस्था है, बिल्कुल सही बात है। भारत का, भारत एक जो है प्रभुसत्ता संपन्न राज्य है, भारत में लोकतांत्रिक समाज है, भारत एक कल्याणकारी राज्य है। तो देखिए यहाँ पर हमें सभी जो है बिल्कुल ठीक लग रहे हैं, तो ऑप्शन डी हमारा राइट हो जाएगा। अब हमारे पास है नया टॉपिक जो है राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र, तो ये हमारा आखिरी टॉपिक होने वाला है इस वीडियो का, तो आप इसको ध्यान से देखिएगा। पहला प्रश्न इसमें है, संविधान के प्रथम अनुच्छेद अनुच्छेद के अनुसार भारत क्या है? भारत क्या है? भारत राज्यों का संघ है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, भारत की देसी रियासतों के विलय में किन दो व्यक्तियों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? राइट आंसर इसका है सरदार पटेल जी ने और वी पी मेनन जी ने। ठीक है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा, इसको आप ध्यान से देखना। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, भारत में संघ राज्यों का प्रशासन किसके द्वारा किया जाता है? संघ राज्य का मतलब होता है केंद्र शासित प्रदेश, जिनका की प्रशासन जो है राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, वर्ष 1948 में सरकार द्वारा भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन के विषय में परीक्षण हेतु नियुक्त प्रथम भाषाई प्रांत आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसका कि राइट आंसर होगा एस के धर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, राज्य पुनर्गठन आयोग ने 1 नवंबर 1956 को कितने राज्यों तथा कितने संघ राज्यों का गठन किया? तो देखिए यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन है इस क्वेश्चन के, तो राइट आंसर इसका होगा चौदह राज्य और छः संघ राज्य। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, नए राज्य के गठन की शक्ति किसमें निहित है? तो ये निहित है भारत की पार्लियामेंट यानी कि संसद में। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा प्रदान किया गया? राइट आंसर इसका होगा सिक्सटी नाइनवा संविधान संशोधन। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना कब हुई? तो एक नवंबर 2000 को हुई और 9 नवंबर 2000 को किसकी हुई? उत्तराखंड राज्य की। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, भारत में कितने संघ शासित प्रदेश हैं? तो अभी जो करंट में संघ शासित प्रदेश हैं वो है आठ और अट्ठाईस क्या है हमारे पास? राज्य हैं। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, यदि भारतीय संघ में एक नए राज्य का सर्जन किया जाना है तो संविधान की किस अनुसूची में संशोधन करना आवश्यक होगा? तो देखिए, किसी भी नए राज्य को ऐड करने के लिए प्रथम अनुसूची में जो है इसका संशोधन किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, निम्न में से कौन एक भारत संघ का सहयोगी राज्य था जिसमें जिसे बाद में भारतीय संघ का पूर्ण राज्य बनाया गया? तो ये राज्य था सिक्किम। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, एक नया राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए किस प्रकार का बहुमत चाहिए होता है? तो साधारण प्रकार का बहुमत इसमें चाहिए होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भारतीय संघ के अंतर्गत किसी राज्य को शामिल करने की शक्ति किसमें प्राप्त होती है? तो ये प्राप्त है संसद को और नए राज्य के लिए भी संसद को। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, तेलंगाना राज्य के गठन के पश्चात भारत में राज्यों की कुल कितनी संख्या है? तो देखिए अट्ठाईस इसमें राइट आंसर होगा, तो अट्ठाईस पे आप टिक लगाएंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, भारत में निम्नलिखित राज्यों के निर्माण के सही कालानुक्रम की पहचान नीचे दिए गए कूट से हमें करनी है। हमें बताना है कि कौन सा राज्य सबसे पहला बना, फिर उसके बाद दूसरा, तीसरा, चौथा, ऐसे इस तरह से हमें इसको काल के अनुसार लगाना है। तो देखिए सबसे पहला राज्य जो बना वो था हमारा आंध्र प्रदेश, फिर उसके बाद आता है हमारा हरियाणा, फिर उसके बाद आता है हिमाचल प्रदेश और सबसे लास्ट में आता है सिक्किम। तो इस तरह से हमारा जो ऑप्शन बी है वो राइट आंसर हो जाएगा। अब है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जिसमें पूछा है निम्नलिखित राज्यों की स्थापना का सही आरोही क्रम हमें बताना है। सबसे पहले नागालैंड, फिर मेघालय, सिक्किम, फिर अरुणाचल प्रदेश। तो ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, भाषाई आधार पर सर्वप्रथम राज्य का गठन हुआ। तो ऐसा राज्य है आंध्र प्रदेश जिसका कि भारत भाषाई आधार पर गठन हुआ है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, लोकसभा में संघ राज्य क्षेत्रों के लिए कितनी सीटें आरक्षित है? संघ राज्य क्षेत्र यानी कि केंद्र शासित प्रदेश, तो केंद्र शासित प्रदेश के लिए लोकसभा में कितनी सीटें हैं? बीस सीटें यहाँ पर रखी गई है जो कि रिजर्व हैं। ठीक है, ट्वेंटी जो ऐसे सदस्य हैं वो होने ही चाहिए लोकसभा में। तो देखिए इस तरह से हमने पढ़े आज फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम के लिए भारतीय संविधान के मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ, क्योंकि इसी तरह के MCQ जो है Ukpsc द्वारा अनेकों एग्जाम में पूछे गए हैं और पूछे जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स हमने हिंदी और उत्तराखंड जीके तो कई बार पढ़ी है, इसीलिए अब हमें ज़रूरत है अपनी करंट अफेयर और जीएस को मजबूत बनाने की, क्योंकि हमारे जो सबसे कम मार्क्स आते हैं वो नॉर्मली सभी बच्चों के एवरेज देखा जाए तो जीके में ही आते हैं, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं इसकी प्रैक्टिस नहीं करते, प्रैक्टिस सेट सॉल्व नहीं करते और जीके पे सबसे कम ध्यान देते हैं। तो फ्रेंड्स आपको उत्तराखंड जीके और हिंदी के साथ साथ जीके पर भी ध्यान देना है। तो इसी तरह की और वीडियोज़ मैं आपके लिए लाते रहूँगी जो कि Ukpsc की नज़रों में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो I hope आपको इस तरह की वीडियोस पसंद आ रही होंगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।